Hey guys welcome back to my YouTube channel. दोस्तों neet exam 2021 को लेकर अभी अभी एक बहुत ही बड़ी चौंकाने वाली खबर आई है। तो दोस्तों अगर इस न्यूज़ को मैं बता दे रहा हूं तो आप सुनकर हो सकता है बहुत ज़्यादा खुश हो जाएं, क्योंकि ये इनकमिंग जो फ्यूचर में अभी नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, फाइनली न्यूज़ ये उनके लिए है। तो दोस्तों न्यूज़ देने से पहले हम एक रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए आपको मैं बता देता हूं कि फाइनली न्यूज़ क्या है जिसका आप इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों ये न्यूज़ है Madras High court की तरफ से। यहाँ लिखा हुआ है Madras high court refuse to allow high I Q under age student to write NEET. जी हाँ दोस्तों, इसमें Madras High court ने ये कहा है कि जिन छात्रों का I Q level ज़्यादा है वो नीट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, भले ही उनकी उम्र जो एन टी ए के द्वारा, जो एन टी ए नीट के द्वारा निर्धारित एज है कि ये एक पर्टिकुलर एज के बाद ही कोई छात्र नीट का एग्ज़ाम दे सकता है। इस पे Madras High court ने एक बड़ा डिसीजन लिया है। तो इसमें पूरा न्यूज़ क्या आइए मैं पढ़ के बता देता हूँ। अभी हमने तो हेडलाइन सिर्फ पढ़ा है। The Madras High Court on Tuesday set aside single जज order that had permitted 16 year under age student to write the National Eligibility cum Entrance Test. जी हाँ दोस्तों, Madras High court ने ट्यूसडे को सिंगल बेंच की जज ने ये कहा कि जिन छात्रों की उम्र 16 साल है यानी 16 ईयर है, नीट का एग्ज़ाम दे सकते हैं मेडिकल के लिए। तो दोस्तों अभी तक आप जानते हैं कि एन टी ए नीट ने 17 साल मिनिमम एज रखा था neet exam देने के लिए, लेकिन Madras High court ने में इसने बड़ा एक शॉकिंग अपडेट दे दिया दे दी है उन सभी छात्रों के लिए जो नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं लेकिन वो एज की वजह से एग्ज़ाम नहीं दे पा रहे हैं। तो दोस्तों उन सभी छात्रों के लिए सबसे बड़ी खबर है। और दोस्तों मैं एक चीज़ आपको यहाँ और बता दूँ जो इसमें लिखा हुआ, the minor student had been assessed as having superior intelligence and stood first in her class tenth and twelfth board exam. जी हाँ दोस्तों, उसमें Madras High court ने यह भी मेंशन किया है कि जो छात्र अपने क्लास में यानी क्लास 10वीं और 12वीं बोर्ड एग्ज़ाम में हमेशा से फर्स्ट रैंक में आते हैं या फिर उनका जो मार्क है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो वो दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर और मेंशन किया गया है, एज पर न्यूरोसाइजिकल रिपोर्ट, न्यूरोसाइकोलॉजिकल रिपोर्ट है, उसके अनुसार अगर किसी छात्र की I Q level 143 यानी 143 रहता है तो वो छात्र अब भले ही उसका जो उम्र है वो 17 साल से कम हो, लेकिन वो नीट का एग्ज़ाम दे सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इस न्यूज़ को दे रहा हूं, तो इस न्यूज़ के लिए कम से कम मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने उन सभी छात्रों को शेयर करें जो नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.